नमस्कार सभी को, मैं देवेंद्र पाल स्वागत करता हूं आप सभी का D.S.P Coaching centre में। देखिए आज की वीडियो में हम delhi samanya gyan में दिल्ली के सभी ऐतिहासिक स्थल कवर करेंगे। यानी कल की वीडियो में हम दिल्ली के सभी धार्मिक स्थल पढ़ चुके हैं, आज की वीडियो में हम दिल्ली के सभी ऐतिहासिक स्थल पढ़ेंगे। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस टॉपिक से आपके एग्जाम में एक दो क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे। और देखिए जनवरी मंथ में हम अपना पूरा जनरल अवेयरनेस का सिलेबस कंप्लीट करेंगे, इसके बाद हम अपना नेक्स्ट सब्जेक्ट स्टार्ट करेंगे। क्लियर है? अभी एग्जाम में थोड़ा टाइम है क्योंकि आपके मार्च में आपका एग्जाम हो सकता है DSEU का। और देखिए हमने प्लेलिस्ट क्रिएट कर दी है delhi samanya gyan की, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से सारे क्वेश्चंस लर्न कर सकते हैं, हमारी सभी वीडियो देख सकते हैं। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। देखिएगा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, दिल्ली के ऐतिहासिक दिल्ली के ऐतिहासिक लाल किले का निर्माण कब आरंभ किया गया? दिल्ली के ऐतिहासिक लाल किले का निर्माण कब आरंभ किया गया? तो देखिएगा 1638 ईस्वी में, याद रखिएगा सभी 1638 ईस्वी में। चलिए देखते हैं सेकंड क्वेश्चन, औरंगजेब ने किस किले में मोती मस्जिद का निर्माण करवाया था? औरंगजेब ने किस किले में मोती मस्जिद का निर्माण करवाया था? तो देखिएगा लाल किले में, याद रखिएगा सभी, किस किले में? लाल किले में मोती मस्जिद का निर्माण करवाया था। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड। देखिएगा पुराने किले के अंदर किला एक कुन्हा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? पुराने किले के अंदर किला एक कुन्हा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो देखिएगा शेर शाह सूरी ने। किसने? शेर शाह सूरी ने, याद रखिएगा सभी, शेर शाह सूरी ने। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ, शेर मंडल का संबंध किस किले से है? शेर मंडल का संबंध किस किले से है? तो देखिएगा पुराने किले से। किस किले से? पुराने किले से, याद रखिएगा सभी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, अलाउद्दीन खिलजी द्वारा निर्मित सीरी शहर तैमूरलंग के अधिकार क्षेत्र में शामिल हुआ। यानी कि अलाउद्दीन खिलजी द्वारा निर्मित सीरी शहर तैमूरलंग के अधिकार क्षेत्र में शामिल हुआ। कब शामिल हुआ? तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में, याद रखिएगा सभी, तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में, यानी ऑप्शन नंबर ए। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखिएगा तुगलकाबाद का किला किसने बनवाया था? तो देखिएगा गयासुद्दीन तुगलक ने, याद रखिएगा सभी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, गयासुद्दीन तुगलक ने तुगलकाबाद के किले में किस महल का निर्माण कराया? तो देखिएगा कस्त्र ए हजार सतून, कस्त्र ए हजार सतून, याद रखिएगा आप इन्हें। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट। देखिएगा कुतुब मीनार किसकी स्मृति में तैयार की गई? कुतुब मीनार किसकी स्मृति में तैयार की गई? तो देखिएगा option number B Qutubuddin Bakhtiyar Kaki, Qutubuddin Bakhtiyar Kaki, याद रखिएगा सभी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, पांच मंजिल कुतुब मीनार की ऊंचाई है, पांच मंजिल कुतुब मीनार की ऊंचाई है। तो देखिएगा बहत्तर दशमलव पाँच मीटर, याद रखिएगा सभी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन, कुतुब मीनार को यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर घोषित कब किया गया था? तो देखिएगा उन्नीस सौ तिरानवे में। कब? उन्नीस सौ तिरानवे में, याद रखिएगा सभी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन। देखिएगा दिल्ली के महरौली स्थित लोहे की लाट पर संस्कृत के श्लोक लिखे हैं, इन श्लोकों में किस लिपि का प्रयोग किया गया है? दिल्ली के महरौली स्थित लोहे की लाट पर संस्कृत के श्लोक लिखे हैं, लिखे हैं, इन श्लोकों में किस लिपि का प्रयोग किया गया है? तो देखिएगा ब्राह्मी लिपि। कौन सी लिपि? ब्राह्मी लिपि, याद रखिएगा सभी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, एक ही प्रकार के दो अशोक स्तंभ कहाँ कहाँ स्थित है? एक ही प्रकार के दो अशोक स्तंभ कहाँ कहाँ स्थित है? तो देखिएगा फिरोज शाह कोटला एवं रिज क्षेत्र, फिरोज शाह कोटला एवं रिज क्षेत्र, याद रखिएगा सभी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन। देखिएगा दिल्ली में लाल पत्थर से निर्मित खूनी दरवाजे को किस नाम से पुकारा जाता है? दिल्ली में लाल पत्थर से निर्मित खूनी दरवाजे को किस नाम से पुकारा जाता है? तो देखिएगा लाल दरवाजा, याद रखिएगा सभी, किस नाम से पुकारा जाता है? लाल दरवाजा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। देखिएगा सुल्तानगढ़ी का मकबरा किससे संबंधित है? सुल्तानगढ़ी का मकबरा किससे संबंधित है? तो देखिएगा option number C Nasiruddin Mohammad Shah. किससे संबंधित है? नसीरुद्दीन मोहम्मद शाह से संबंधित है, याद रखिएगा सभी। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, दिल्ली सल्तनत के, दिल्ली सल्तनत के किस शासक का मकबरा अष्टभुजाकार है? दिल्ली सल्तनत के किस शासक का मकबरा, किस शासक का मकबरा अष्टभुजाकार है?
तो देखिएगा सिकंदर लोदी। किसका? सिकंदर लोदी, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। देखिएगा दिल्ली में सफदरजंग का मकबरा किसने निर्मित करवाया? दिल्ली में सफदरजंग का मकबरा किसने निर्मित करवाया? तो देखिएगा ऑप्शन नंबर सी शुजाउद्दौला। किसने? शुजाउद्दौला, याद रखिएगा सभी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, कौन से मकबरे में गुंबद के ऊपर हिंदू मंदिर के समान कलश बना हुआ है? कौन से मकबरे में गुंबद के ऊपर हिंदू मंदिर के समान कलश बना हुआ है? तो देखिएगा गयासुद्दीन का मकबरा। किसका? गयासुद्दीन का मकबरा, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन। देखिएगा कौन सा मकबरा चार बाग में स्थित है? कौन सा मकबरा चार बाग में स्थित है? तो देखिएगा हुमायूं का मकबरा। किसका मकबरा? हुमायूं का मकबरा, याद रखिएगा सभी। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, एक समय में निम्न में से किस एक को वास्तुकला का नगीना के रूप में जाना जाता था? एक समय में निम्न में से किस एक को वास्तुकला का नगीना के रूप में जाना जाता था? तो देखिएगा अतक खान का मकबरा। किसको? अतक खान का मकबरा, याद रखिएगा सभी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। देखिएगा दिल्ली में भूल भुलैया के नाम से प्रसिद्ध है। दिल्ली में भूल भुलैया के नाम से प्रसिद्ध है अदम खान का मकबरा। किसका? अदम खान का मकबरा, याद रखिएगा सभी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। देखिएगा पुराने किले में फतेहपुरी मस्जिद और लाहौरी गेट के बीच की सड़क कहलाती है। पुराने किले में फतेहपुरी मस्जिद और लाहौरी गेट के बीच की सड़क कहलाती है। देखिएगा ऑप्शन नंबर ए खारी बावली। क्या कहलाती है? खारी बावली, याद रखिएगा सभी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ दारा शिकोह द्वारा रचित है? निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ दारा शिकोह द्वारा रचित है? तो देखिएगा सिर ए मकबर और मजमा उल बहराइन, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों। सिर ए अकबर, मजमा उल बहराइन, याद रखिएगा सभी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री।
किसको चूड़ी वाली हवेली के नाम से भी जाना जाता है? किसको चूड़ी वाली हवेली के नाम से भी जाना जाता है? तो देखिएगा भागीरथ पैलेस को और बेगम समरू की कोठी, यानी दोनों को। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए और बी दोनों। चलिए देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। देखिएगा बलबन का मकबरा दिल्ली में कहाँ स्थित है? बलबन का मकबरा दिल्ली में कहाँ स्थित है? तो देखिएगा महरौली में। कहाँ पर? महरौली में, याद रखिएगा सभी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव। देखिएगा कबीरुद्दीन का मकबरा दिल्ली में कहाँ स्थित है? कबीरुद्दीन का मकबरा दिल्ली में कहाँ स्थित है? तो देखिएगा मालवीय नगर में। कहाँ पर? मालवीय नगर में, याद रखिएगा सभी। चलिए देखते हैं नेक्स्ट ट्वेंटी सिक्स। देखिएगा आदिलाबाद का किला दिल्ली के किस स्थान पर स्थित है? आदिलाबाद का किला दिल्ली के किस स्थान पर स्थित है? तो देखिएगा ऑप्शन नंबर ए तुगलकाबाद। कहाँ पर? तुगलकाबाद, याद रखिएगा सभी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन। देखिएगा लाल महल कहाँ स्थित है? लाल महल कहाँ स्थित है? तो देखिएगा निजामुद्दीन, याद रखिएगा सभी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट। बागे आलम गुम्बद दिल्ली के किस स्थान पर स्थित है? बागे आलम गुम्बद दिल्ली के किस स्थान पर स्थित है? तो देखिएगा ग्रीन पार्क में, याद रखिएगा सभी। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिएगा सुमलित कीजिए। देखिएगा ये इमारतें दी गई हैं एक तरफ, एक तरफ हमें अब स्थिति दी गई है। देखिएगा बलबन का मकबरा कहाँ पर स्थित है? महरौली, क्लियर है। इसके बाद देखिएगा शेख अलाउद्दीन का मकबरा मालवीय नगर, ये भी आपका सामने ही है। दादा पोते का मकबरा हौज खास, आदिलाबाद का किला तुगलकाबाद। अब देखते हैं, देखिए सेकंड वाली, देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी, किला राय पिथौरा महरौली में स्थित है। भागीरथ पैलेस चांदनी चौक में स्थित है। बाग आलम गुम्बद ग्रीन पार्क में। इसके बाद देखिए जीनत महल मस्जिद दरियागंज में, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, और इसका भी जो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्लियर है। आज की वीडियो में बस इतना ही। देखिए आप सभी क्वेश्चंस ये लाइन कर लें और प्लेलिस्ट की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है, आप वहां से सारी Delhi GK की वीडियो देख सकते हैं, क्योंकि मैंने बहुत सारी वीडियो बना दी हैं। और आप सभी क्वेश्चंस अच्छे से अपने कंप्लीट कर लें, क्योंकि आपका एग्जाम मार्च के लास्ट तक हो सकता है। और हम बहुत जल्द मैथ स्टार्ट कर रहे हैं, तो आप मैथ की तैयारी भी अच्छे से कीजिए, बिल्कुल बेसिक से एस डी आर बुक से आपको हम मैथ भी कंप्लीट करवा देंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।